मित्रों, मेष राशि वाले दाम्पत्य के लिए 2024 पुत्र प्राप्ति के लिए अनन्य सफलताएं लेकर आ रहा है। और मेष राशि वाले व्यक्ति के पुत्र प्राप्ति योग सफल बनाने के लिए भोलेनाथ को नित्य पंचमेवा का भोग लगाएं और नित्य पंचमेवा का भोग लगाकर शिव जी का पूजा करने के दो महीने के पश्चात अगर आप लोगों को प्लानिंग करेंगे तो आपको पुत्र प्राप्ति का प्रबल योग विद्यमान रहेगा। तो मेष राशि वाले के लिए लकी उपाय में से एक यही उपाय है आपको जो 2024 में आपको करना है। मित्रों, अब बात करते हैं वृष राशि वाले के लिए। वृष राशि दूसरा नंबर का राशि है। वृष राशि वाले दाम्पत्य पति अथवा पत्नी दोनों में से किसी का भी राशि हो सकता है। उनके लिए 2024 में पुत्र प्राप्ति के लिए प्रबल योग विद्यमान है। वृष वृष राशि वाले दाम्पत्य में से मुख्यतः पुरुष के नाम अगर वृष राशि से अगर आरंभ होता है तो उनके लिए पुत्र प्राप्ति का प्रबल योग इस साल विद्यमान रहेगा। उनके लिए दूध की मलाई लेकर शिवजी के मंदिर में जाएं और शिवजी के मंदिर में दूध की मलाई से उन्हें नित्य स्नान कराएं। उसके बाद जल से स्नान कराकर अपनी मनोकामना उच्चारण करके आएं। निरंतर ये इकतालीस दिन तक ये पूजा करने के बाद अगर आप लोग को प्लानिंग करेंगे, सहज तरीके से आप लोग को पुत्र प्राप्ति की कामना पूर्ण होगा। दर्शकबिन नमस्कार। आज हम बात करेंगे मिथुन राशि वाले दाम्पत्य के लिए 2024 में पुत्र प्राप्ति के लिए विशेष क्या उपाय करना चाहिए। 2024 मिथुन राशि वाले दाम्पत्य जीवन के लिए आप लोगों को पति अथवा पत्नी किसी का भी राशि मिथुन राशि से आरंभ हो सकता है। इनमें से सर्वश्रेष्ठ और अच्छा माना जाएगा जिनका पुरुष का राशि हो। तो 2024 में मिथुन राशि वाले पुरुष के लिए अथवा महिला के लिए पुत्र प्राप्ति का प्रबल योग विद्यमान रहेगा। और इनके लिए सटीकता प्राप्त करने के लिए भगवान गणेश जी को पांच दुबड़ा और एक सुपारी नित्य इकतालीस दिन तक नित्य चढ़ाएं, जिसे चढ़ाने के बाद अगर आप लोग को उसके बाद अगर आप लोग को प्लानिंग करते हैं तो पुत्र प्राप्ति का प्रबल योग आपके कुंडली के अंदर विद्यमान होगा और आप लोगों का कामना शीघ्र सफल होगा। मित्रों, अगर आप किसी भी समस्या से अगर जूझ रहे हैं, काल सर्पदोष संबंधी कुंडली में अगर आपको समस्या है, घर में वैचारिक मतभेद है, माता पिता अथवा पुत्र पुत्री में विचार नहीं बन पा रहा है, पति पत्नी में विचार नहीं बन पा रहा है और कारोबार में निरंतर समस्या के ऊपर समस्या आ रहा है अथवा अन्य कोई भी घर में किसी भी प्रकार की समस्या के लिए आप हमें निश्चिंत फॉलो कर सकते हैं और वीडियो के माध्यम से आप लोग जुड़ सकते हैं। और अगर आपको पर्सनल तरीके से अपॉइंटमेंट लेकर अगर आपको संपर्क में आना चाहते हैं तो उसके लिए आप जो स्क्रीन पे दिया हुआ नंबर है इससे के माध्यम से आप लोगों संपर्क में जरूर आ सकते हैं। मित्रों, आज हम बात करेंगे कर्क राशि वाले जातक के लिए। कर्क राशि से नाम उत्पन्न होने वाले पुरुष अथवा महिला के लिए 2024 में पुत्र प्राप्ति के लिए प्रबल योग विद्यमान है। 2024 में पुत्र प्राप्ति कामना सिद्ध करने के लिए आप लोगों को भोलेनाथ को चांदी के चंद्रमा बनाकर सोमवार के दिन अर्पण करें। उसके बाद नित्य दही से शिव जी को स्नान करने के बाद जल से स्नान करके मन में ओम चंद्रमसी नमः अथवा ओम श्रीम नमः अथवा ओम श्री कृष्णाय नमः ये मंत्र स्मरण करने से आपको पुत्र प्राप्ति की जो कामना है वो शीघ्र संपन्न होगा और पुत्र प्राप्ति कामना सिद्ध होगा। आपके परिवार कंप्लीट करने की आप लोगों की इच्छा भी पूर्ण होगा। मित्रों, सिंह राशि वाले के लिए आज हम बात करते हैं। 2024 में सिंह राशि वाले के लिए पुत्र प्राप्ति के लिए प्रबल योग विद्यमान रहेगा, क्योंकि सूर्य का विशेष सानिध्य अप्रैल मई तक विद्यमान होने की वजह से 2024 में पुत्र प्राप्ति के लिए प्रबल योग विद्यमान है। तो 2024 में पुत्र प्राप्ति के लिए सिंह राशि वाले जातक के लिए नित्य भोलेनाथ के मंदिर में जाएं और भोलेनाथ के मंदिर में जाकर गाय का घी से शिव जी को स्नान कराएं, जिससे कामना सिद्ध होगा। और भगवान श्री कृष्ण को 5 मोर पंख अथवा एक बांसुरी अर्पण करके आए, जिससे आप लोगों का कामना सिद्ध होगा। सिंह राशि पति अथवा पत्नी किसी का भी राशि हो सकता है, सर्वश्रेष्ठ अथवा सर्वोत्तम माना जाता है पुरुष का राशि अगर सिंह राशि से उच्चारण होता हो तो। मित्रों, अब हम बात करेंगे कन्या राशि वाले जातक के लिए पुत्र प्राप्ति के लिए 2024 में कैसा योग रहेगा अथवा उन्हें क्या उपाय करके आगे बढ़ना चाहिए। कन्या राशि वाले जातक के लिए 2024 में पुत्र प्राप्ति का प्रबल योग है, परंतु मंगल की छाया विद्यमान होने की वजह से थोड़ा सा गर्भ खराब होने अथवा पुत्र प्राप्ति में थोड़ी सी विलंब होने की संभावनाएं जो है वो नजर आता है। इसलिए आप लोगों को नित्य भगवान गणेश जी को 5 दुबड़ा चढ़ाएं और भोलेनाथ के सामने 5 अगरबत्ती और पंचमेवों का भोग लगा के आप नित्य प्रार्थना करेंगे 21 दिन तक। उसके बाद अगर आप लोग आगे बढ़ेंगे तो आप लोग का पुत्र प्राप्ति का कामना भी शीघ्र संपन्न होगा। और पुत्र प्राप्ति के लिए विशेष जो विधि में जो वीडियो मैंने अपलोड किया है यूट्यूब के माध्यम से, वहाँ भी जाकर आप जरूर प्रसंग को देखें। मित्रों, अब हम बात करेंगे तुला राशि वाले जातक के लिए पुत्र प्राप्ति के लिए कैसा रहेगा ये साल। तुला राशि वाले जातक के लिए पुत्र प्राप्ति का इस साल प्रबल योग विद्यमान है, परंतु ध्यान रहे पति का तुला ही राशि होना चाहिए, अन्यथा कन्या उत्पन्न होने का योग भी तुला राशि के ऊपर विद्यमान होने की वजह से थोड़ी सी आप लोगों को सावधानी पूर्वक आगे बढ़ेंगे। हर शुक्रवार के दिन कांच के गिलास में चीनी भर के 5 रुपया का सिक्का उसमें रख के किसी गरीब ब्राह्मण अथवा किसी गरीब को आप चीनी दान करेंगे तो आपको पुत्र प्राप्ति की जो कामना है वो सिद्ध होगा। और निरंतर भोले बाबा का सेवा करते रहें और भगवान श्री कृष्ण को मक्खन और मिश्री का भोग नित्य लगाएं, जिससे आपकी पुत्र प्राप्ति कामना सिद्ध होगा।
मित्रों, अब बात करेंगे वृश्चिक राशि वाले जातक के लिए पुत्र प्राप्ति के लिए इस साल कैसा योग विद्यमान है। इस साल पुत्र प्राप्ति के लिए वृश्चिक राशि वाले की कुंडली में पुत्र प्राप्ति का प्रबल योग विद्यमान है, परंतु ध्यान रहे जुलाई के बाद पुत्र प्राप्ति का योग बनेगा। पूरा साल वृश्चिक राशि वाले के लिए पुत्र प्राप्ति का प्रबल योग इस समय नहीं दिखाई देता है, इसलिए जुलाई के बाद आगे आगे बढ़ेंगे। और उससे पहले पुत्र प्राप्ति सरल हो उसके लिए लाल मसूर की दाल हर मंगलवार को दान करें और हनुमान जी का परम सेवा करें। साथ में भोलेनाथ को नित्य दूध में एक केसर का केसर डाल के आप नित्य स्नान कराएं। उसके बाद उन्हें भस्म से त्रिपुंड करके अपनी कामना उच्चारण करें, जिससे आपको पुत्र प्राप्ति की कामना सिद्ध होगा। अब बात करेंगे नवम राशि धनु राशि के ऊपर। धनु राशि वाले जातक को पुत्र प्राप्ति कामना सिद्ध करने के लिए, मनवांछित फल प्राप्त करने के लिए विशेषकर भोलेनाथ का भगवान विष्णु का सानिध्य प्राप्त होना आवश्यक होता है। धनु राशि को विशेषकर भगवान विष्णु का कृपा दृष्टि भी माना जाता है, इसलिए भोलेनाथ के साथ में भगवान विष्णु का परम सेवा करें और भगवान विष्णु को कहीं भी हो मूर्ति पे ले जाकर पीला वस्त्र उनको धारण कराएं और मूंग के दाल के हलवा बना के भगवान विष्णु को अर्पण करें और शहद से 21 दिन तक शहद से भोलेनाथ को स्नान कराएं, जिससे आप लोगों का धनु राशि वाले जातक का पुत्र प्राप्ति कामना शीघ्र पूर्ण होगा। मित्रों, आज बात करेंगे दशम राशि राशि अथवा मकर राशि के ऊपर। मकर राशि वाले जातक के लिए पुत्र प्राप्ति के लिए 2024 अत्यंत लाभदायक है। थोड़ी सी पुत्र प्राप्ति के लिए प्लानिंग करते हैं, थोड़ी सी पैसों का समस्या के साथ में शारीरिक कष्ट का भी संयोग बना हुआ है, तो इसलिए इस साल पुत्र प्राप्ति की प्लानिंग आप लोग अवश्य कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सावधानियां बरतें और थोड़ी कुछ बैलेंस आप बैकअप के तौर पर रखें, क्योंकि मंगल अथवा सूर्य की सानिध्य मकर राशि के अंदर दृष्टि बनाने के कारण थोड़ी सी समस्या आप लोग को आ सकता है, इसलिए सावधानी होकर आप लोगों जो है प्लानिंग करें और नित्य 11 दिन तक भोलेनाथ को पीली सरसों के तेल से स्नान करके, दही से स्नान करके आएँ, जिससे आप लोगों का कामना शीघ्र पूर्ण होगा और पुत्र प्राप्ति कामना मकर राशि वाले जातक को पूर्ण होता दिखाई दे रहा है। मित्रों, कुंभ राशि वाले जातक के लिए पुत्र प्राप्ति की कामना प्रबल योग में दिखाई देता है, इसलिए पुत्र प्राप्ति कामना सिद्ध करने के लिए कुछ अन्य उपाय भी आप लोगों को कर लेना चाहिए। और विशेषकर कुंभ राशि वाले जातक के लिए बृहस्पतिवार के दिन हल्दी के दो गांठ अथवा हल्दी केले का जड़ लेकर चांदी के डिब्बिया में बनाकर सीधे बाजू में बांधें अथवा महिला कमर में बांधने से भी पुत्र प्राप्ति का प्रबल योग विद्यमान रहेगा। इसलिए कुंभ राशि वाले जातक के लिए भी पुत्र प्राप्ति के लिए प्रबल में से प्रबल योग इस, इस संबंध में विद्यमान रहेगा 2024 में। इसलिए केले का जड़ का सहारा अवश्य लें और भोले बाबा का जो मैंने विधि बताए हैं उस विधि को नित्य पूजा करेंगे तो आपका कामना अवश्य पूर्ण होगा। मित्रों, अब बात करेंगे बारहवीं राशि अथवा अंतिम राशि में से मीन राशि। मीन राशि वाले जातक के लिए इस समय पुत्र प्राप्ति में कुछ बाधा के साथ में सफलता अर्जित है। अगर नॉर्मल तरीके से आगे बढ़ना चाहते हैं तो अगस्त के बाद आप लोगों को आगे बढ़ना है 2024 में, उससे पहले आपको आगे नहीं बढ़ना है। उससे आगे बढ़ते हैं तो अपने कुंडली अथवा हस्तरेखा के माध्यम से निश्चिंत होकर ही आप लोग आगे बढ़ेंगे, उससे पहले आप लोगों को आगे नहीं बढ़ना है। और कुंडली के अंदर उत्पन्न जो बृहस्पति, सूर्य, मंगल अथवा शुक्र का जो सानिध्य संतति भाव में विद्यमान होने से शुक्र का प्रबल सानिध्य है, इसलिए कन्या कंसीव होने का संभावना ज़्यादा बनता है। इसलिए मदार के जड़ लेकर कमर में धारण करें और भोलेनाथ को नित्य आप लोगों को गाय के घी से स्नान कराएंगे, साथ में गाय के कच्चा दूध से उनको स्नान करके अपनी मनोकामना उच्चारण करेंगे तो जिससे वृष राशि वाले जातक का भी पुत्र प्राप्ति का कामना सिद्ध होता दिखाई दे रहा है।